Hello traders and welcome to the studio members. Tata Steel को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। जनरली शॉर्ट वीडियोस हमारे अक्सर आया करते हैं जिस पर कि जो ट्रेड हमने किया वो हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं एंड किस मेथड के साथ कैसे हमने उसके अंदर अपनी एंट्रीज ली, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं। तो ये बड़ा वीडियो, लॉन्ग वीडियो बनाने की ज़रूरत क्यों है? कुछ छोटी छोटी बातें हैं, लाइक मल्टी टाइम फ्रेम का नाम आपने सुना होगा। मल्टी टाइम फ्रेम को अगर आप अपने एनालिसिस के अंदर शामिल करते हो तो वो आपके ट्रेड को बहुत बेहतर बनाने की पोटेंशियल रखती है। आज हम लोग इस मल्टी टाइम फ्रेम को ही समझेंगे और ये काफ़ी हेल्प करेगा आपकी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज प्राइस एक्शन एक ऐसी चीज़ है जो कि जितने भी एलिमेंट्स हैं जिसके भी थ्रू आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो उन सबसे ऊपर है, वो सुप्रीम है। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए बहुत सारे एलिमेंट्स हैं मार्केट के अंदर, लेकिन पूरी मार्केट जब आप घूम के आ जाओगे, चाहे तो बीस तरह के इंडिकेटर, जितने इंडिकेटर्स हैं सारे यूज़ करो, आखिरी में आप आओगे प्राइस एक्शन पर ही और वॉल्यूम से, यही दो लास्ट में बचते हैं, बाकी सब हवा हो जाता है। तो उतनी इन्फॉर्मेशन, उतनी हेल्प आपको यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो कॉन्सेप्ट अभी हमें समझाना है उसके लिए हम कुछ ड्राइंग्स का यूज़ करेंगे। अभी हमने एक वर्ड यूज़ किया, multi time frame analysis. Multi time frame actually क्या है? इसमें हम लोग सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम देखते हैं, इसके बाद में फिर आते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर, एंड यहाँ पर अब हम लोग लोअर टाइम फ्रेम। अब मल्टी टाइम फ्रेम के कॉन्सेप्ट में सबसे पहले हम लोग समझेंगे डे टाइम फ्रेम को। डे टाइम फ्रेम का सबसे पहला काम होता है हमारे हमको पॉइंट ऑफ एक्शन दे देना। अब इन पॉइंट ऑफ एक्शंस के थ्रू ही हम लोग अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं। अब इन पॉइंट ऑफ एक्शंस के थ्रू हम लोग पहुंचते कैसे हैं? सबसे पहली तो चीज़ होती है रीडिंग। रीडिंग के बाद में कुछ फिक्स्ड फॉर्मेशंस होती हैं, इनका हम लोग यूज़ करते हैं अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस पर ठीक तरह से पहुंचने के लिए। तो इन दो टॉपिक्स के थ्रू हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। फिक्स्ड फॉर्मेशन क्या होता है? जैसे कि अपने पास जो हम लोग यूज़ करते हैं दो फॉर्मेशन का यूज़ करते हैं, जिसमें सबसे पहली है फॉलिंग पैटर्न और एक है डिक्रीजिंग लोज। डिक्रीजिंग में क्या होता है कि सेम कलर की, मान लीजिए दो गिरते हुए क्रम की ब्लैक कलर की कैंडल्स है, ये आप लोगों में से कई लोगों को मालूम होगा और कई लोगों को नहीं मालूम होगा कि गिरते हुए क्रम की अगर कैंडल्स है हमारे पास, गिरते हुए क्रम की सेम कलर की कैंडल्स है, मान लीजिए दो दिन से मार्केट लगातार गिर रही है और रेड कैंडल ही फॉर्म हो रही है, तो थर्ड डे हम लोग क्या करते हैं, बाई का व्यू रखते हैं अपने पॉइंट ऑफ एक्शन से। दूसरा क्या होता है, फॉलिंग। फॉलिंग में क्या होता है, मार्केट तीन दिन से लगातार एक ही कलर की कैंडल क्रिएट कर रही है बट वॉल्यूम्स गिरते हुए क्रम में है। फोर्थ डे हम लोग क्या करते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करते हैं, यानी कि अगर तीन दिन तक मार्केट लगातार गिरी है, सेम कलर की वॉल्यूम्स फॉर्म हुई है, तो फोर्थ डे हम लोग अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करेंगे। अगर ग्रीन कलर की कैंडल फॉर्म हो रही है तो फिर हम लोग शॉर्ट करेंगे, अगर रेड कलर की कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं लगातार तो फिर हम लोग बाई करेंगे। ये होता है डिक्रीजिंग एंड फॉलिंग लोस। ये क्या है, फिक्स्ड फॉर्मेशन है। इसके अलावा काफ़ी सारी फॉर्मेशंस हैं, प्राइस एक्शंस के कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि डिक्रीजिंग लोस के अंदर आते हैं, पॉइंट ऑफ एक्शंस तक पहुंचना होता है, कुछ फॉन्ट्स हैं जिसका हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये मोटा मोटा हमने समझाया आपको कि ये फिक्स्ड फॉर्मेशन है।
अच्छा, अब यहीं से हमारी शुरू होती हैं रीडिंग्स। एक फॉर्मेशन होती है, कॉन्सेप्ट है अपना कि प्राइस लगातार हमारा किसी एक रेंज के अंदर रुका हुआ है, प्राइस रेंज के अंदर है और वो बाहर की तरफ नहीं निकल पा रहा है या थोड़ा बहुत इसके अंदर मूव आ रहा है, तो प्राइस हल्का सा कहीं इस तरह से करके बाहर की तरफ जाता है, वापस देखो प्राइस फिर अंदर की तरफ आ जाता है। तो इस तरह की कैंडल्स भी फॉर्म होती हैं। अब देखो प्राइस बाहर नहीं निकल रहा है बट जो वॉल्यूम्स है ना ये लगातार ब्रेकआउट हो रही हैं। अब देखो प्राइस रेंज के बाहर नहीं निकल रहा है बट वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट क्या होते हैं कि फर्स्ट कैंडल की वॉल्यूम मान लो नॉर्मल है, सेकंड कैंडल की उससे कम। अब ब्रेकआउट कब होता है? जब अपनी लास्ट कैंडल से ज़्यादा वॉल्यूम्स क्रिएट हो जाती है नेक्स्ट, ये वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट होता है। इसके बाद मान लो स्लो वॉल्यूम्स आई, कम वॉल्यूम्स आई, अभी वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट नहीं हो रहा है जब तक अपनी लास्ट कैंडल से ज़्यादा की वॉल्यूम नहीं आ जाएगी। मान लो यहाँ पर आ गई, अब ये वॉल्यूम का ब्रेकआउट है। तो इस तरह से रेंज से बाहर प्राइस नहीं निकल रहा है बट वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। ये प्रेशर क्रिएट करता है एक तरह से। प्राइस रेंज के अंदर तो है लेकिन जिस दिन गिरेगा या जिस दिन एक वैलिड ब्रेकआउट दिखा देगा हम लोगों को ना, मूव आपको बहुत प्यारा मिलेगा। तो ये दो कॉन्सेप्ट हमने आपको बताए, जिसमें से इसके ऊपर फिर कभी हम लोग डिस्कशन करेंगे। अभी हम लोग ये वाला कॉन्सेप्ट लेकर के चलते हैं। एक सिनेरियो होता है जो कि बहुत हेल्प कर देता है हम लोगों की प्राइस को रीड करने में। सारी चीज़ें देखो एक एक करके समझना, थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है। ये कोई स्ट्रेटजी नहीं है कि हमने आपको कोई क्रॉसओवर बता दिया या कुछ बता दिया और उससे आपने कर दिया कि यहाँ हरी लाइट चल जाएगी, इधर ग्रीन वाली लाइन हो जाएगी और सब कुछ आराम से हो जाएगा। नहीं, ये ट्रेड करना इतना भी आसान है जितना मार्केट में बताया जाता है। मेहनत लगती है, फोकस कर लगाना पड़ता है, प्रॉपर पेशेंस के साथ बैठना पड़ता है। समय दोगे हो जाएगा, जल्दबाजी करोगे नहीं होगा। हो सकता है कुछ लोग स्किप कर करके वीडियोस को देखने का शौक उनके अंदर हो, तो बहुत सारी चीज़ें मिस हो जाएंगी। मार्केट में जाओगे कुछ का कुछ आप यूज़ करोगे, रिजल्ट्स नहीं आएंगे, लगेगा अरे यार क्या तो फालतू की चीज़ें बताई। मॉरल ऑफ द स्टोरी, थोड़ा सा फोकस के साथ सुनना। अगर अभी समय नहीं तो वीडियो को लाइक करके छोड़ दो आप, बाद में उसको देख लेना। प्राइस ने किसी एक जगह पर अपना एक स्विंग लगा और यहाँ से ये अप साइड की तरफ जाने लगा। अब इस जगह पर जाकर के इसने एक सपोर्ट क्रिएट कर लिया। ये प्राइस एक्शन आपको अक्सर चार्ट्स के अंदर दिख जाएंगे एंड ये सपोर्ट फिर ब्रेकआउट होते हैं डाउन साइड की तरफ। अच्छा, जो स्विंग लगता है ना, ये स्विंग कुछ इवेंट्स को डायरेक्ट करता है। कुछ इवेंट्स लाइक रिजल्ट्स आ सकते हैं, डिविडेंड दिया हुआ हो सकता है या क्वार्टर का रिजल्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर सिंपली हम लोग क्या करते हैं ना, कोई अगर स्विंग लग रहा है, कोई स्विंग क्रिएट हो रहा है तो हमें उसको वेरीफाई करना पड़ता है। वेरीफाई कर लिया, समझ में आ गया कि हाँ यहाँ पर कुछ ना कुछ तो हुआ था। प्राइस क्या कर रहा है, वहीं से फिर डाउन साइड की तरफ जब फॉल इसका शुरू होता है तो ये वेरिफिकेशन हेल्प करता है हमको सपोर्ट पर सपोर्ट के फॉर्म हो जाने में और रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के क्रिएट होने में। मतलब सपोर्ट पर सपोर्ट के कंफर्मेशन दे देता है और रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशन दे देगा।
अब प्राइस ने कोई भी एक अपना स्विंग लगाया, यहाँ पर मान लीजिए कोई स्विंग लगाया और ऊपर से प्राइस हमारा ब्रेकआउट होकर के डाउन साइड की तरफ आया और इसने मूव दिखाना बंद कर दिया इस एक जगह से और यहीं पर ये रुक गया। अब अचानक से प्राइस ने गैप डाउन दिखा दिया नीचे की तरफ, इसका मीनिंग क्या हो सकता है? थोड़ा सा हो सकता है कॉम्प्लिकेट हो रहा हो। जैसे प्राइस आपका अप साइड की तरफ गया, यहाँ पर इसने कुछ हर्डल्स लिए, सपोर्ट लेगा, सपोर्ट लेने के बाद में सपोर्ट होता है अपना ब्रेक। क्या करता है प्राइस अपने प्रीवियस स्विंग के पास में आता है, स्विंग इतना सच के सपोर्ट है। अब यहाँ से प्राइस को क्या करना चाहिए, फिर ये अप साइड की तरफ ही भागता है, या फिर अगर नीचे की तरफ जाना है, अगर ये यहाँ से नीचे की तरफ नहीं गया, मान लो प्राइस ने सपोर्ट से आकर के एक मूव अप साइड की तरफ दिखा दे, कोई भी बुलिश कैंडल का डे टाइम फ्रेम पर ब्रेकआउट कर दे तो ये ऊपर निकल जाएगा। लेकिन अगर इसे ऊपर नहीं जाना है और डाउन साइड की तरफ जाना है तो कौन कौन से सिम्टम्स होंगे इसको समझो, ये बहुत शॉर्ट कर देते हैं काम को। अब जैसे मान लीजिए प्राइस को नीचे की तरफ जाना है तो वो क्या करेगा, या तो कोई एक वैलिड ब्रेकआउट दे देगा हम लोगों को। अभी हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर ही हैं, ये वाला अभी सिर्फ अपने पॉइंट ऑफ एक्शन से निकाल रहे हैं थ्रू रीडिंग। फिक्स्ड फॉर्मेशन अभी आएगी थोड़ी देर में। अब प्राइस या तो यहाँ से कोई एक वैलिड सपोर्ट को ब्रेक कर दे, हमारी हेल्प हो जाएगी उससे, और नहीं तो फिर क्या कर सकती है कि प्राइस जैसे ही अपने सपोर्ट पर आया, अब गैप डाउन दिखा देने के बाद में फिर से देखो, मतलब ऐसा नहीं है कि हम लोग आंख बंद करके काम कर देंगे, गैप डाउन होया नहीं ये तो वीक हो गया, चलो अब हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। हो सकता है गैप डाउन दिखाए आपको ट्रैप करके ऊपर की तरफ निकल ले। कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले हम लोग कंफर्मेशन ज़रूर लेते हैं। इसने गैप डाउन दिखाया, अब गैप डाउन दिखा देने के बाद में जिस भी दिन हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, हम लोग क्या करते हैं ना, अपने कंफर्मेशंस लेते हैं एंट्रीज के, हमें शॉर्ट करना है या बाई करना है। इतनी सी चीज़ समझ में आई। प्राइस गया अपसाइड की तरफ, इसने एक सपोर्ट क्रिएट किया, सपोर्ट हो गया ब्रेक, ब्रेकआउट हो जाने के बाद में अपने ये प्रीवियस सपोर्ट पर आ गया, यहाँ से अपसाइड की तरफ जाने के चांसेस थे। मान लो प्राइस ऊपर की तरफ नहीं गया, इसने गैप डाउन दिखा दिया नीचे की तरफ, है ना। अब हमें चाहिए कि अगर इसे शॉर्ट होना तो प्राइस अपने लो को ब्रेक कर दे, और अगर बाई होना तो फिर ये वाला गैप फिल करके ये ऊपर की तरफ निकल जाए। अगर गैप फिल करके प्राइस ऊपर नहीं निकल रहा है, अपने लो को लगातार ब्रेक कर रहा है, इसका क्या मतलब होता है कि प्राइस इज स्टिल वीक, हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं, सेल की अच्छी अपॉर्चुनिटी है। क्योंकि अगर इसको अप साइड की तरफ जाना होता तो ये क्या करता, प्राइस अपने हाई को ब्रेक करता ना, प्राइस अपने गैप को फिल करता, ये ऑलरेडी ऊपर से नीचे की तरफ आया। अभी यही चीज़ आप चलोगे चार्ट के ऊपर तो और भी अच्छी तरह से समझ में आएगी। अब देखो इतनी सारी मार्किंग्स हमारी पहले से हैं, हमने इन्हें खुद समझने के लिए ड्रॉ कर रखा है। हम सारी मार्किंग्स रिमूव कर देंगे एंड वापस से ड्रॉ। थोड़ा सा मेमोरी को स्ट्रॉन्ग रखिएगा, कब कौन से इवेंट्स में ये आपको याद होने चाहिए, मालूम होने चाहिए। अब टाटा स्टील को देख लो। अच्छा इस दिन क्या हुआ था ना, आपको याद होगा तो रिजल्ट्स आए थे, इलेक्शन के रिजल्ट्स आए थे, जिस वजह से मार्केट ना नीचे की तरफ गई थी। तो इसने क्या किया ना, एक लो लगा दिया था इस एक जगह से एंड ये अपना हाई था। यहाँ से प्राइस ने क्या किया कि अप साइड का एक मूव दिखाया, मूव दिखा देने के बाद में वापस से प्राइस अपनी इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर आकर के क्लोज हो और फिर ये ऊपर की तरफ नहीं निकल पाया, ये रेंज के अंदर ही आया और जैसे ही ये वाला सपोर्ट टूटा प्राइस सीधे हमारा नीचे की तरफ गिर गया। और ये लगातार उस दिन से क्या कर रहा है ना, सिर्फ downfall, down move, down move, down move, ये डाउन मूव भी दिखा रहा है। इस, इस साइड के प्राइस एक्शन सारे आप छोड़ दीजिए, हमें नहीं देखने वो, अभी हम लोग यहीं पर हैं। फिर से देखो हम क्लियर कर रहे हैं आपको कि ये जो रीडिंग्स हैं सिर्फ टाटा स्टील में ही नहीं, आप कोई भी चार्ट उठा लो, जैसे निफ्टी फिफ्टी है या इसके अलावा भी कोई चार्ट हो गया, कहीं पर भी जब आपको रीडिंग करनी होगी तो आप इन, इस तरह के प्राइस एक्शंस का यूज़ करोगे कि प्राइस ने यहाँ पर देखिए क्या किया, ये मार्किंग हमारी दो दिन पहले की है ये वाली, तो प्राइस हाई पर हाई लगा रहा है एंड अपने लोज को प्रोटेक्ट कर रहा है, लगातार लोज यहाँ पर प्रोटेक्ट हो रहे हैं। अब हम लगातार देख रहे हैं कि प्राइस अपने हाई को ब्रेक करता चला जा रहा है। अब हम देख रहे हैं कि प्राइस अपने हाई को लगातार ब्रेक करते हुए जा रहा है, low protected high break, low protected high break, low protected. अब इस जगह से क्या होने लगा कि जो हाई लगा था ना, इस वाली कैंडल ने हाई लगाया था, प्राइस उनके लोज को अब ब्रेक करने लगा। यहाँ देखो ये हाई लगे थे, प्राइस अपने हाई के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा। यहाँ पर क्या हुआ, इस एक जगह पर एक स्विंग क्रिएट हुआ था यहाँ पर, अब ये लगातार अपने लो को ब्रेक करने लगा। तो प्राइस में हम लोग कुछ रेजिस्टेंस या सपोर्ट मार्क करके अगर हम रीड करते ना तो बहुत सारी पिक्चर आसान हो जाती। हो सकता है पिरामल इंडस्ट्रीज़ की ये रीडिंग आपको समझ में ना आई हो, आप एक बार वापस से देखना। वापस से हम लोग चलते हैं टाटा स्टील पर। यहाँ पर एक लो लगा, एक हाई लगा। अब प्राइस ने अप साइड की तरफ तो जाने की कोशिश की, बट यहाँ से अब लगातार क्या हो रहा है ना, लोज ब्रेक हो रहे हैं, सपोर्ट टूट रहा है। अब यहाँ पर सपोर्ट ब्रेक हो रहे हैं, सपोर्ट ब्रेक हो रहे हैं, सपोर्ट ब्रेक होते हुए मार्केट नीचे की तरफ चली है। अच्छा, यहाँ पर आकर किसने क्या किया, एक और सपोर्ट। हमने इस ब्लैक वाली कैंडल को सिर्फ इसलिए मार्क किया कि यहाँ पर जब लो लगा था, लो लगा देने के बाद में अब यहाँ पर देखो हाई लगातार ब्रेक हो रहे थे, तो ये हमारा एक सपोर्ट हो गया। अब क्या होना चाहिए, जैसा अभी हमने बताया कि प्राइस ने अगर लो लगाया तो फिर यहाँ से ऊपर की तरफ चला जाए, लेकिन इसने मूव देखा वापस से देखो सपोर्ट पर आ गया, इस एक सपोर्ट पर आ गया। सपोर्ट पर आ जाने के बाद में इस दिन आया था रिजल्ट, और वो रिजल्ट भी कुछ अच्छा नहीं था। गैप डाउन, गैप अप दिखाया, गैप अप दिखा देने के बाद में वापस से प्राइस अपने सपोर्ट पर आ गई। अब सारी कड़ियों को आपस में मर्ज करने की कोशिश करो, ये धुंधली धुंधली सी जो पिक्चर दिख रही है ये साफ हो जाएगी कि प्राइस ने एक लो लगाया, रिजल्ट्स आए थे, लो लगाया एंड ये अप साइड की तरफ चला गया। वापस से प्राइस हमारी सेम कैंडल के अंदर आती है, एक सपोर्ट क्रिएट करती है, सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ कर देती है ब्रेक। ठीक है, यहाँ पर एक नया सपोर्ट क्रिएट होता है, सपोर्ट बना तो फिर प्राइस हमारा ऊपर चला जाए, लेकिन रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए थे, यही रीज़न रहा होगा कि प्राइस फिर वापस से नीचे की तरफ आ गया। अब नया सपोर्ट बना, पहला सपोर्ट ब्रेक हुआ, दूसरा ब्रेक हुआ, तीसरा भी सपोर्ट गैप डाउन कर दिया market. Lower low lower highs लगातार लग रहे हैं, यहाँ तक क्लियर। अब देखो इस जगह पर आ जाए, ये तो हमें समझ में आ गया कि ये वीक है, डे टाइम फ्रेम पर ये वीक है। अच्छा, जब इसने गैप डाउन किया तो देखो एक ये कैंडल थी जिसके थ्रू इसने गैप डाउन किया था, हमने इसको मार्क कर लिया। ये सारी मार्किंग्स आप रिमूव कर दो, सिर्फ इन दो को रहने देते हैं। गैप डाउन कर देने के बाद भी प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुक गया। हो सकता है यहाँ पर ये जो प्रेशर क्रिएट हो रहा है, इस प्रेशर के बन जाने के बाद में प्राइस फिर हमारा ऊपर की तरफ निकल जाए। चांसेस है ना कि यहाँ से प्राइस फिर हमारा ऊपर की तरफ चला जाए।
इस तरह से। तो अगर इसे ऊपर की जाना, ऊपर की तरफ जाना है तो फिर इस तरह के ही प्राइस एक्शन शो होने चाहिए। लेकिन ये क्या कर रहा है, रेंज को ब्रेक नहीं कर रहा। और अगर हमने वॉल्यूम ओपन कर दी तो आप देख पाओगे कि वॉल्यूम्स भी यहाँ पर लगातार ब्रेक। ये हमारी मास्टर कैंडल है, इसके बाद में देखो ये वाली कैंडल, ये वाली कैंडल, लगातार वॉल्यूम्स ब्रेक हो रहे हैं, प्राइस निकल ही नहीं पा रहा है उस जगह। अब एक छोटा सा सिम्टम हम आपको और बताते हैं। यहाँ पर प्राइस क्या कर रहा है, लगातार जिसके लो है ना ये ब्रेक हो रहा है। यहाँ पर देखो लो ब्रेक हुआ, लगातार देखो लो ब्रेक हो रहा है, यहाँ पर भी लो ब्रेक हुआ, ये वाला भी लो ब्रेक हो गया। अब कौन सा बचता है, इस वाली कैंडल का सबसे मेन सपोर्ट पॉइंट। हमें क्या करना है, हमें 149 के नीचे अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेने हैं। अब अगर इसे नीचे की तरफ जाना है तो 149 के नीचे हम लोग अपने सपोर्ट के ब्रेकआउट देखेंगे, ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। ये हमने कितने कौन से टाइम फ्रेम पर किया, डे टाइम फ्रेम पर। अब 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आपको क्या करना होता है, देखो मल्टी टाइम फ्रेम्स हैं ये, फिर से हम आपको याद दिलाते हैं। अब इसमें डे टाइम फ्रेम पर हमने अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस निकाल लिए अच्छी तरह से, समझ में भी आ गया। अब हम लोग आ जाते हैं सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर। लोअर टाइम फ्रेम पर क्या करना होता है, कोई भी आपको बियरिश कैंडल देखनी है, आप स्विंग देख लो, है ना, कोई भी स्विंग का अगर ब्रेकआउट हो रहा है डाउन साइड की तरफ, प्राइस कोई अपना सपोर्ट क्रिएट कर रहा है, अगर वो सपोर्ट नीचे की तरफ ब्रेक हो जाए, हम लोग तब ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। कोई मदर कैंडल हमारी विद वॉल्यूम बन जाए और अगर एंट्री के कंफर्मेशंस मिल रहे वहाँ से, तो फिर हम वहाँ से भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। रेक्स लाइन फॉर्मेशन है, उस जगह से भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। मॉरल ऑफ द स्टोरी, सिर्फ डे टाइम फ्रेम को रीड करके ही काम नहीं चलेगा, लोअर टाइम फ्रेम पर भी हमें अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेने होंगे। तो फिक्स्ड फॉर्मेशन जैसे रेक्स लाइन हो गया, मदर कैंडल हो गया, डबल बुलिश डबल बेरिश हो गया, बुलिश टॉप बेरिश टॉप है, आपका वी एस ए है, मदर कैंडल, इसके अलावा जितने भी फॉर्मेशंस हैं। हालांकि जब हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो वहाँ पर फिक्स्ड फॉर्मेशन ही होती है कि हम लोग अगर वो फॉर्मेशन देखेंगे तभी ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पर ज़रूरी है कि प्राइस कोई स्विंग क्रिएट कर दे लोअर टाइम फ्रेम पर, कोई प्राइस वहाँ पर हमारा सपोर्ट इस तरह से क्रिएट कर दे, कोई फिक्स्ड फॉर्मेशन बन जाए, वॉल्यूम्स के प्रॉपर ब्रेकआउट दिख जाए, तो ये लोअर टाइम फ्रेम के एंट्रीज के कंफर्मेशंस होते हैं। जैसे टाटा स्टील में भी आप चलते हैं हम लोग लोअर टाइम, ये तो क्लियर हो गया ना कि प्राइस ने यहाँ से भी अपना एक सपोर्ट ब्रेक कर दिया, लगातार अप साइड से नीचे की तरफ आ रहा है। यहाँ पर देखो, इसको बहुत दिन से हम वॉच कर रहे हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 दिन से प्राइस रेंज के अंदर रुका है। अब अगर हम वीकली टाइम फ्रेम पर जाएंगे ना, तो वीकली टाइम फ्रेम पर भी आप देख लो कि प्रीवियस वीक के जस्ट लो पर ही ट्रेड कर रहा है जी वाला। और हो क्या रहा है, वीक वीकली जो लो है ना वो लगातार ब्रेक हो रहे हैं। यहाँ पर भी देखो, ये भी देखो, ये भी देखो, ये भी देखो, ये कहाँ से स्ट्रांग लग रहा है हम लोगों को। यहाँ तो वीक के वीकली लोज लगातार ब्रेक हो रहे हैं, प्रीवियस वीक का भी लो चला गया। आज हम क्यों ट्रेड नहीं करें, हमें कोई रीज़न नहीं मिल रहा ट्रेड नहीं करने का, हम तो कर देंगे ट्रेड। स्टॉक उठाओ, इस तरह से रीड करो, मल्टी टाइम फ्रेम का यूज़ करो। ऑप्शन ऑप्शन में कुछ नहीं रखा, हम अक्सर मना करते हैं, अक्सर मना करते हैं। आप ऑप्शंस करने जाओगे ना, 2 3 कैंडल 4 कैंडल, इस तरह से वो चीज़ पोर्ट्री की जाती है ना कि पूरा माइंड क्या बोल सकते हैं, माइंड वॉश हो रखा है, उससे बेहतर कुछ नहीं है, हम लोग मेहनत करेंगे, हम लोग ये करेंगे वो करेंगे, हो जाए। ऑप्शन को जितना हो सके ऑप्शन से दूर रहो। आप सिंपल सी ये चीज़ समझ लो कि अगर आप पचास रुपये के स्टॉप लॉस या सौ रुपये के स्टॉप लॉस नहीं संभाल पा रहे हो तो फिर आप दो हज़ार का भी नहीं संभाल पाओगे, करोगे नुकसान ही, कोई जादू नहीं हो जाएगा। ये फलाने ने ट्रेड एग्जीक्यूट किया, चलो अच्छा इसके फेवर में चलते हैं, बाद में फिर हम अपने डायरेक्शन में चले जाएंगे, ऐसा नहीं होता। सबसे पहले कम कैपिटल के साथ में आपको प्रॉफिटेबल होना पड़ेगा, इक्विटी में प्रॉफिटेबल होना पड़ेगा फर्स्ट, सबसे पहले। नहीं करोगे आप अपनी मर्जी का काम करते रहो, खूब करो आप, खूब ऑप्शन करो, सब कुछ कर लो आप, दुनिया भर की मार्केट ट्रेड कर लो। जब ना संभल पाए तो फिर से शुरुआत करना, ये बात हमारी याद रखना, फिर से शुरुआत करना। सबसे पहले इक्विटी में प्रॉफिटेबल हो जाना कम कैपिटल के साथ में। इस तरह से एक एक कैंडल को कोरिलेट करो आपस में, समझो, पढ़ो, चार्ट को देखो, उस पर हो क्या रहा है, रैंडम ट्रेड एग्जीक्यूट मत करो। अब हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर हमने देख लिया ना, अब हम चलेंगे सीधे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम। किसी भी तरह का कोई भी सपोर्ट टूट जाए, कोई स्विंग ब्रेक हो जाए, कोई सिग्निफिकेंट कैंडल ब्रेक हो जाए, हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेते हैं वॉल्यूम के कंफर्मेशन के साथ। अब हमें ये पता चल गया वन फोर्टी नाइन, ये हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन। अब देखो नाइन फिफ्टीन की कैंडल का एक लो बन रहा है, नाइन फिफ्टीन की कैंडल का लो एक सपोर्ट होता है। ये बन कहाँ पर रही है, फॉर्म कहाँ पर हो रही है, कौन से स्ट्रक्चर के साथ फॉर्म हो रही है, इसके ऊपर डिपेंड करता है। ये एक सिग्निफिकेंट कैंडल होती है नाइन फिफ्टीन का लो पॉइंट। तो देखो नाइन फिफ्टीन का लो प्राइस ने नीचे की तरफ ब्रेक किया, हम इस कैंडल को, मार्किंग को डिलीट कर देते हैं। अब जैसे ही यहाँ से ये नाइन फिफ्टीन के लो के नीचे प्राइस निकला, देखो वॉल्यूम्स में क्या हलचल मचने लगी, इसको थोड़ा ध्यान से समझना। नाइन फिफ्टीन की कैंडल, इसके बाद में देखो वॉल्यूम्स नीचे की तरफ गई और अचानक देखो वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो गया, प्राइस ने नीचे की तरफ कर दिया क्लोज, है ना। अब यहाँ पर देखो ये तीन वॉल्यूम्स ध्यान से देखना, एक ये वाली कि वॉल्यूम्स नीचे तो प्राइस तो नीचे जा रहा है बट वॉल्यूम्स भी नीचे जा रही है, मतलब कोई स्ट्रेंथ नहीं है। अब यहीं पर देखो एक ग्रीन कैंडल बन गई कि प्राइस ऊपर जा रहा है बट स्ट्रेंथ इसमें भी नहीं दिख रही, लेकिन अगली कैंडल ने स्ट्रेंथ दिखा दी। ये बात याद रखना, पॉइंट ऑफ एक्शन पर ऐसी कोई भी अपोजिट डायरेक्शन की कैंडल बन रही जिसकी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो चुके हैं, उस कैंडल का लो हमारे लिए हमेशा एक सपोर्ट होता है और उस कैंडल का हाई रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशन देता है। नाइन फिफ्टीन के लो के पास में ही जब प्राइस जिस जैसे ही टच होता है, इसके अंदर देखो वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लगती है। जैसे ही नाइन फिफ्टीन की कैंडल के लो पर प्राइस टच हुआ, वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लगी, वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लगी, वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लगी, वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लगी, रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस। हम लोग इस जगह पर अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अपनी मार्केट की फील्ड में एक कहावत और बहुत पुरानी कहावत है कि कोई भी अपॉर्चुनिटी मार्केट में आखिरी नहीं होती। जब भी तुम्हें कोई अपॉर्चुनिटी आखिरी लगे, समझ लो तुम्हारे आखिरी दिन चालू हो गए। बातें बहुत हो गई, अब ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। मॉर्निंग में एक छोटी सी हमसे मिस्टेक हुई थी, सो करीब टू थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास कुछ क्वान्टिटीज़ हमने लगाई थी। टाइम वगैरह आप यहाँ पर देख सकते हो, और समय पर सारी क्वांटिटीज़ जिस रेट में लगाई थी कुछ दस बीस पैसे का फ़र्क पड़ा था, शायद दो पैसे का फ़र्क पड़ा था, सारी क्वांटिटीज़ मिल गई थी। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, सो मिस्टेक ये हुई थी कि जब हमें एग्ज़िट करना था तब हम एग्ज़िट नहीं कर पाए, चूक गए उस जगह पर और मार्केट वहाँ से सीधे ऊपर की तरफ भाग गई। सो प्रॉफिट तो काफ़ी चल रहा था, लेकिन अभी वो कम होकर के करीब एट एट थाउजेंड के अराउंड चल रहा है और अब हमें ऐसा लग रहा है कि अभी नीचे नहीं जाना है क्योंकि पूरा दिन ख़त्म होने को आ गया, लास्ट का कुछ सेशन बचे हुए, कुछ ही कैंडल्स बची हैं और जो प्रॉफिट और ज़्यादा अपना हो सकता था अभी वो डिक्रीज़ हो चुका है, कम होकर के नीचे की तरफ आ गया है। अभी चलता रहता है, पार्ट ऑफ गेम है, इसके ऊपर हम रिग्रेट नहीं कर सकते कि हमें इतना प्रॉफिट नहीं हुआ या इससे ज़्यादा होना चाहिए था। अभी हमें खुद के ऊपर अब डाउट होने लगे कि नहीं हमें आता ही नहीं है या हम किसी लायक नहीं है। ये मार्केट में ये चलता रहता है। कई बार ऐसा होता है कि आपका प्रॉफिट कुछ टिक से कम रह गया, कुछ पैसे से कम रह गया, जाते जाते प्राइस सीधे नीचे की तरफ आया, दो कैंडल में पूरा आपका जो एसएल है वो हिट हो गया। कई बार हमारे साथ ऐसा हुआ है, हम बुक करते करते रह गए टारगेट, लेकिन लास्ट में स्टॉप लॉस हिट हो गया। कई बार होता है कि टारगेट तक जाती है मार्केट, एक स्पाइक आती है, वो टारगेट से डबल एक ही कैंडल में प्राइस भाग जाता है, क्योंकि पॉइंट ऑफ एक्शन से स्ट्रांग होते हैं। तो प्राइस में अचानक से स्पाइक आ गई, जितना हमने सेट किया था टारगेट कि हमें बुक करना है वो उससे ज़्यादा देते हैं। कई बार प्राइस कहीं नहीं जाता, बीच में रह जाता है, हमें फिर ब्रोकर बाहर निकालता है तीन साढ़े तीन बजे के आसपास। तो इसी तरह से कई बार टारगेट मिलेगा, टारगेट से ज़्यादा भी मिलेगा, साइड भी, भी हो जाएगा, टारगेट तक प्राइस आया वहाँ पर आप बुक नहीं कर पाओगे, फिर वहाँ से वो साइड भी हो जाएगा। ये फेजेस होते हैं, ठीक है, इसको टैकल करना है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा सोच विचार नहीं करना। अब यहाँ पर ही देख लो कितना अच्छा प्रॉफिट चल रहा था, लेकिन अचानक से प्राइस ऊपर की तरफ भाग गया, हम नहीं बुक कर पाए, रीज़न चाहे जो भी रहा हो, लेकिन वो नहीं बुक हो पाया। अब अब ऐसा लग रहा है कि बुक हो जाता तो मज़ा आ जाता। फिलहाल हम थोड़ी देर तक और वेट करेंगे और नहीं तो फिर लास्ट लास्ट में बाहर निकलेंगे। और थोड़ी देर पहले तक हमें ऐसा लग रहा था, क्योंकि समय था कि प्राइस अगर अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर देगी तो मूव हमें अच्छा मिल जाएगा इसके नीचे। बट अब तो मार्केट क्लोज होने वाली है, कुल मिलाकर के सात कैंडल्स ही बची हैं, तो हम होल्ड करेंगे फ़िलहाल तो। अब अगर यहाँ पर नहीं निकले हैं तो फिर यहाँ भी निकलेंगे नहीं, बिल्कुल लास्ट तक होल्ड करेंगे, जो होगा ब्रोकर जैसे बाहर निकलेंगे वैसे हम बाहर निकल जाएंगे।